है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। और आज हम डिस्कस करने वाले हैं chapter five map of India class ten से। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा कि on the outline map of India draw name and number the standard meridian. तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये मैंने यहाँ पे लिख दिया है स्टैंडर्ड मेरिडियन ऑफ इंडिया, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको क्या करना है, मैप लेके आप भी लोकेट कर लो। और ये आ, यहाँ पे आ, शायद कट हो गया है, तो ये आपका होगा 82 डिग्री 30 मिनट ईस्ट होगा, ठीक है, 82 डिग्री 30 मिनट ईस्ट, ये लिख लेना आप। लेबल द रिवर यमुना, तो ये रहा आपका Yamuna river. Shade and name the gulf of Khambhat and mark the name Nathula pass. तो गल्फ ऑफ खंबात ये दिख रहा है आपको, और नाथुला पास ये आपको नॉर्थ ईस्ट में दिखेगा, ये रहा नाथुला पास। इसके बाद mark and the name of the Karakoram range. अब ये आपका काराकोरम रेंज है, सॉरी क्या है, काराकोरम रेंज, ये आपको टॉप पे मिलेगा, ये रहा काराकोरम रेंज। फिर इसके बाद है shade and name a sparsely populated state in the north east India. Sparsely का मतलब होता है कम पॉपुलेटेड, तो ये आपका अरुणाचल प्रदेश है नॉर्थ ईस्ट इंडिया में। Shade a region with laterite soil in the eastern India. तो लैटराइट सॉइल के साथ आपको ईस्टर्न इंडिया में कौन सा है, ये आपको लैटराइट सॉइल वाले जगह है, ठीक है, ये रीजन्स आपको मार्क कर देने हैं। फिर इसके बाद mark with a dot and name Visakhapatnam, तो विशाखापट्टनम ये रहा, ठीक है, ये आपका विशाखापट्टनम है। Mark and name the winds that bring rain to the West Bengal in summer. तो वेस्ट बंगाल में समर में बारिश कौन लाएगा, साउथ वेस्ट मानसून। और ऐसे ही एरो के साथ आपको इंडिकेट करना है। Print S on the iron mines in Singhbhum, तो ये रहा सिंहभूम में आयरन माइंस, इसको डॉट लगा के एस प्रिंट कर दिया है, ठीक है, आप नाम लिख लेना पूरा। On the outline map of reading mark and name Chennai. Chennai कहाँ है आपका, नीचे मिलेगा Chennai. Label the river Godavari, Godavari नदी आपको कहाँ पे मिलेगी, ठीक है, तो इसमें शायद ये रहा गोदावरी, ठीक है, ये गोदावरी नदी है। Shade and label the Chota Nagpur plateau, तो ये छोटा नागपुर प्लेट्यू आपका कहाँ है, ये रहा, ये एरो के साथ देखो नीचे आया हुआ है, ये है मेनली, ये है आपका Chota Nagpur plateau. Gulf of Kutch की बात करें तो गल्फ ऑफ कच्छ यहाँ है। फिर है गैंगटिक प्लेन के बारे में, तो इंडो गैंगटिक प्लेन यहाँ है। और वो एरिया विथ रेड सॉइल, तो रेड सॉइल के साथ वाली एरियाज कौन सी हैं आपकी, ये एरिया, ये जो शेडेड एरिया है, ये एरिया है with red soil. Mark and name the wind which bring rain to the Mumbai in July August. तो साउथ वेस्ट मानसून है जो यहाँ से राइज करती हैं और लेके आती हैं बारिश। फिर है mark and name the Satpura range. अब ये सतपुरा रेंज आपका कहाँ पे है? तो सतपुरा रेंज ठीक गोदावरी के ऊपर दिख रहा होगा आपको, ये रहा गोदावरी और इसके ऊपर Satpura range. Mark and name the Jharia coal field, तो झरिया कोल फील्ड यहाँ पे है, ठीक है। फिर इसके बाद है shade and label the northern Circars coastal, तो ये रहा आपका नॉर्दर्न सरकार कोस्टल, ये रहा, ये वाली लाइन, इसको शेड कर देना है। थर्ड वाला है on the outline map of India draw name and number the tropic of Cancer. तो ये रहा आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो डॉटेड लाइन से जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे नेम है tropic of Cancer 23 and half degree north, यहाँ पे आपने नेम एंड नंबर भी लिख दिया। लेबल द रिवर नर्मदा, अब ये जो नर्मदा नदी है ये आपको कहाँ पे मिलेगी? बिल्कुल यहाँ पे दिख रहा है, ये नर्मदा नदी है। नेक्स्ट है शेड करना है वुलर लेक, वुलर लेक आपको टॉप में मिलेगा। फिर उसके बाद mark and name Aravalli mountain range, तो ये अरावली माउंटेन रेंज आपको कहाँ पे मिलने वाले हैं? यहीं पे मिल रहा है, देखो ये रहा अरावली माउंटेन रेंज। फिर काकारोम पा, वो काराकोरम पास, तो ये टॉप में मिलेगा आपको काराकोरम पास। फिर शेड करना है densely populated state in south, south यानी नीचे की तरफ आ जाए तो ये केरला है जो डेंसली पॉपुलेटेड है, बहुत ज्यादा घना है। फिर इसके बाद shade and name a region with black soil, तो ब्लैक सॉइल के साथ कौन सा रीजन होगा आपका, शेड करना है, तो ये रहा रीजन विथ ब्लैक सॉइल, तो ये पूरा आप शेड कर दोगे। मार्क करना है चंडीगढ़ को, ये रहा चंडीगढ़ टॉप में ही। फिर उसके बाद mark and name the wind which bring rain in winter to the Coromandel coast, तो वो कौन सी हवाएं हैं, नॉर्थ ईस्ट मानसून विंड है। Name and print S on an oil field, तो यहाँ पे देखो ये दिग्बोई है, यही ऑयल फील्ड है, तो यहाँ पे एस नहीं प्रिंट किया है, तो आप प्रिंट कर लेना, लिख लेना वहां पे, ठीक है। आ, सबसे पहला हमारा स्टैंडिंग मेरिडियन वाला था, सेकंड क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन, अब इसके बाद फोर्थ क्वेश्चन है। हाँ, on the outline map of India shade an important area where iron ore is found in India. तो आयरन ओर कहाँ मिलता है, तो इस एरिया में आयरन ओर आपको ज़्यादा मिलता है, ये एरिया रिच है, ठीक है। Shade and name the plateau in India known for black soil, तो ब्लैक सॉइल के लिए ये पूरा डेक्कन प्लेट्यू है जो कि आपका आ, है, आ, जाना जाता है ये डेक्कन प्लेट्यू ब्लैक सॉइल के लिए। Shade and name an offshore oil field, offshore oil field की बात कर रहा है आपको, तो यहाँ पे ऑफशोर ऑयल फील्ड मैंने यहाँ पे मेंशन नहीं किया है, तो मैं बता रहा हूँ ऑफशोर ऑयल फील्ड ये आपका बॉम्बे हाई है, यही है आपका बॉम्बे हाई, जो कि आपका ऑफशोर ऑयल फील्ड है, ठीक है। ये डॉट जो लगा हुआ है ये ऑफशोर है। फिर उसके बाद mark and name the great Indian desert, तो ग्रेट इंडियन डेजर्ट में ये दिख रहा होगा आपको Thar desert. Mark and name the Konkan plain, तो कोंकण प्लेन ये यही है, देखो आपका कोंकण, कोंकण यहाँ नहीं होगा, कोंकण यहाँ है, यहाँ ये रहा कोंकण प्लेन। फिर इसके बाद shade and name the Garo Khasi and Jaintia hill, ये पहाड़ियों कहाँ मिलेंगी? नॉर्थ ईस्ट में मिलेंगी। ये गैरो खासी और आपका जैंतिया है, ठीक है। फिर इसके बाद mark and name two river in India draining into Arabian Sea, Arabian Sea के अंदर उतरती हुई, ठीक है, आपको क्या बतानी है? रिवर्स बतानी है। Mark and name two river in India, river जो कि ड्रेन होती हो, ड्रेनिंग, वो कौन कौन सी है? एक तो नर्मदा है, तापी सिंधु है, बहुत सारी हैं। तो यहाँ पे दो का नाम लिखना था, शायद मैं भूल गया हूँ लिखना यहाँ पे। तो यहाँ पे आप देखो ना, यहाँ पे आप ड्रॉ कर लेना, तो यहाँ पे जब आप ड्रॉ करोगे तो यहाँ पे नर्मदा लिख देना, ठीक है, एकदम यहाँ पे, यहाँ पे आप नर्मदा लिख देना, और नर्मदा के बाद आप जो है कि उसी के ठीक नर्मदा के ठीक नीचे तापी रिवर आएगा, तो तापी लिख देना, नर्मदा और तापी, तो दो हो जाएंगे आपके। फिर उसके बाद आपको मार्क करना है यहाँ पे द नेम श्रीनगर और कोची को मार्क करना है। तो देखो श्रीनगर और कोची कहाँ कहाँ पे है, तो श्रीनगर एकदम टॉप में है, देखो यहाँ पे, यहाँ पे आप श्रीनगर लिख देना, मुझसे नहीं हो, मैंने नहीं लिखा है, छूट गया मुझसे। तो यहाँ पॉइंट जहाँ पे है अभी मार्कर, सॉरी अरे पॉइंटर, तो यहाँ पे आप क्या लिख दोगे, यहाँ पे आप श्रीनगर लिखोगे। और कोची की बात करें तो कोची एकदम बॉटम में मिलेगा आपको यहाँ पे, तो यहाँ पे कोची, तो श्रीनगर यहाँ पे और कोची यहाँ पे। फिर उसके बाद है mark and name the arrows with arrows the direction of wind blowing in Kerala during summer season from the Arabian Sea. तो ये है वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस या फिर साइक्लोनिक रेनफॉल, ये वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस है जो साइक्लोनिक रेनफॉल लेके आते हैं। तो ये इस तरह का एरो होगा। Shade and name the Chota Nagpur plateau, तो यह आपका छोटा नागपुर प्लेट्यू कहाँ पे है, तो छोटा नागपुर प्लेट्यू ना आपका यहीं पे है, ठीक है, यहीं पे आपका छोटा नागपुर प्लेट्यू मिलेगा। तो इसमें बहुत सा मेरे से छूट गया है, तो I am extremely sorry for that. तो मैं कोशिश करूंगा कि नेक्स्ट टाइम ऐसा कुछ ना हो। तो ये फोटो ऑलरेडी मैंने अपलोड कर ली थी, इसलिए जो है कि ऐसा हुआ। तो thanks for watching, do subscribe and share my channel. उम्मीद करते हैं आपको इससे मदद ज़रूर मिले।